चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 91 क्या है। हमें दे रखा है लेट फॉर समथिंग समथिंग और हमारा f x दे रखा है। अपना f x क्या है, हमारा f x है a x square plus b x plus c और हमें g x दे रखा है a one x square plus b one x plus c one. ठीक है, हमें क्या क्या दे रखा है, हमारा p x है f x minus g x, तो हमारा p x क्या हो जाएगा f x minus g x, मतलब इन दोनों को सब्ट्रैक्शन तो कर लो, क्या हो जाएगा a x square plus b x plus c और इसको माइनस करेंगे तो क्या बन जाएगा a one x square minus b one x minus c one. तो देखो एक्स स्क्वायर वाली टर्म कॉमन लो तो क्या बन जाएगा, आ जाएगा अपना a minus a one bracket में एक्स स्क्वायर, फिर उसके बाद हमारा आ जाएगा plus b minus b one x और यहाँ आ जाएगा अपना plus c minus c one, c minus c one. ठीक है, तो देखो मैं कुछ देर के लिए ए माइनस a_1 को मैं अपना अल्फ़ा मान लेता हूँ, इसको बीटा मान लेता हूँ, इसको गामा मान लेता हूँ। ठीक है, तो इससे क्या होगा, अपनी इक्वेशन थोड़ी सी अच्छी दिखने लगेगी। ठीक है, तो p x क्या बन जाएगा अपना alpha x square plus beta x plus gamma. ठीक है, तो देखो अपने को क्या क्या दे रखा है आगे, अपने को बोल रखा है p x equals to zero only for x equals to minus one. ठीक है, तो हमें बोल रखा है कि p x हमारा ज़ीरो सिर्फ और सिर्फ x equals to minus one पे होगा। तो ऐसा कब होगा कि मतलब अपना जो ये रहा होगा वो सिर्फ एक ही रूट रहा होगा। तो एक ही रूट कब होता है, जब हमारा d इक्वल्स टू ज़ीरो रहता है। हमारे कैसे रूट रहते हैं, इक्वल रूट्स होते हैं, है ना, इक्वल रूट्स होते हैं। तो इक्वल रूट मतलब एक ही रूट रहा होगा। ठीक है, तो हमारा d इक्वल्स टू ज़ीरो, तो यहाँ से एक इक्वेशन बन जाएगी, क्या आएगी देखो हमारा बन जाएगा beta square minus four a c मतलब alpha gamma is equals to zero, है ना। तो हमारा beta square equals to four alpha gamma हो जाएगा। ठीक है, और देखो और क्या बन सकता है अपने पास, एक इक्वेशन तो ये बन गई है अपने पास। ठीक है, और p माइनस वन को इसमें पुट करके देख लो क्या हो जाएगा। P माइनस वन को इसमें पुट करेंगे तो क्या बन जाएगा, p माइनस वन यहाँ से अपना आ जाएगा अल्फ़ा माइनस वन का स्क्वायर तो वन ही हो जाएगा, फिर यहाँ आ जाएगा माइनस बीटा प्लस गामा। ठीक है, और ये अपना आ जाएगा zero, zero is equals to alpha minus beta plus gamma. तो यहाँ से बीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, बीटा की वैल्यू आ जाएगी अल्फ़ा प्लस गामा। ठीक है, तो ये हो जाएगा अपना सेकेंड इक्वेशन। ठीक है, तो अब हम यहाँ से बीटा की वैल्यू फर्स्ट वाली इक्वेशन में पुट करते हैं, देखते हैं क्या बनता है। ठीक है, तो बीटा स्क्वायर की जगह रखेंगे तो अल्फ़ा प्लस गामा का whole square is equals to four alpha gamma बचेगा। ठीक है, तो देखो इसको ओपन करो क्या बन जाएगा, alpha square plus gamma square plus two alpha gamma, और फोर अल्फा गामा को इधर ले आया तो four minus four alpha gamma हो जाएगा इक्वल्स टू ज़ीरो। तो देखो ये क्या बन जाएगा, alpha square plus gamma square minus two alpha gamma बन गया। ये क्या होता है, अल्फा माइनस गामा का होल स्क्वायर होता है, है ना, इक्वल्स टू ज़ीरो। तो देखो अपना अल्फा माइनस गामा क्या हो गया, इक्वल्स टू ज़ीरो आ गया, और यहाँ से अपन क्या कह सकते हैं, अपना अल्फा इक्वल्स टू गामा आ गया। देखो ठीक है, ये याद रखना, इसको हम बोल देते हैं अपना थर्ड इक्वेशन। ठीक है, अब चलो, अब बीटा और अल्फ़ा के बीच में कुछ रिलेशन निकाल लेते हैं तो फिर उससे कुछ शायद कोई फ़ायदा मिल जाएगा, ठीक है। तो चलो देखते हैं आगे हम क्या कर सकते हैं। और देखो हमारा रूट क्या दे रखा है, माइनस वन दे रखा है, तो असल में ये दो रूट्स हैं, ठीक है, माइनस वन और माइनस वन सेम ही रूट है, ठीक है। तो बताओ सम ऑफ रूट्स क्या होता है, सम ऑफ रूट्स होता है अपना, सम ऑफ रूट्स होता है अपना माइनस बी अपॉन ए, है ना, माइनस बी अपॉन ए। तो हमारा सम ऑफ रूट्स क्या हो जाएगा, minus one plus minus one, ठीक है। और हमारा बी क्या है इस बार, बीटा है, तो माइनस बीटा अपॉन ए क्या है अपना अल्फा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, minus two is equals to minus beta upon alpha. देखो माइनस से माइनस कट गया और हमारे पास एक इक्वेशन और आ गई जो कि है हमारा beta is equals to two alpha, ठीक है। तो हमारा देखो इक्वेशन क्या बन जाएगी, हमारी पी एक्स क्या आ गया, हमारा जो पी एक्स पहले था, हमारा पी एक्स क्या था, alpha x square plus beta x plus gamma, ठीक है। तो अब देखो वो क्या बन जाएगा, हमारा बन जाएगा ये अल्फा का अल्फा ही रह जाएगा। देखो बीटा हमारा क्या है, टू अल्फा, तो यहाँ पे आ जाएगा टू अल्फा एक्स और गामा हमारा क्या बन गया, अल्फा, ठीक है। और देखो हमें क्वेश्चन में एक चीज़ और दे रखी थी कि जो हमारा पी माइनस टू है वो हमें टू दे रखा था, ठीक है। तो पुट कर लेते हैं, तो पी माइनस टू क्या हो जाएगा, देखो अल्फा माइनस टू का होल स्क्वायर फोर हो जाएगा, फिर देखो यहाँ पे माइनस टू आ जाएगा तो माइनस टू इंटू टू क्या हो जाएगा, माइनस फोर अल्फा, ठीक है। फिर यहाँ पे आ जाएगा अपना अल्फा, तो पी माइनस टू की वैल्यू क्या है, टू, देखो फोर अल्फा से माइनस फोर अल्फा कट गया, फिर यहाँ पे टू इज इक्वल्स टू अपना अपने पास अल्फा की वैल्यू आ गई, ठीक है। तो देखो यहाँ पुट करो तो देखो अपना पी एक्स क्या बन जाएगा, इस इक्वेशन में पुट कर दो अपनी अल्फा की वैल्यू तो अपने पास पी एक्स की वैल्यू आ जाएगी, है ना। तो पी एक्स अपना क्या बन जाएगा, अल्फा की वैल्यू पुट करो तो यहाँ पे आ जाएगा टू एक्स स्क्वायर, फिर वहाँ पे टू इंटू टू क्या बन जाएगा फोर एक्स, फिर यहाँ पे आ जाएगा अपना अल्फा एक और बार टू। और हमें फाइंड क्या करना था, पी टू फाइंड करना था, तो पी टू, ठीक है, एक्स की जगह टू की वैल्यू रख दो, तो टू टू का square plus four into two plus two, तो देखो पी टू कितना आ जाएगा अपने पास, पी टू हो जाएगा हमारा देखो टू इंटू टू का स्क्वायर यानी टू इंटू फोर, यहाँ भी एट हो जाएगा, इसके बाद भी एट हो जाएगा और फिर यहाँ टू हो जाएगा, तो eight plus eight sixteen plus two eighteen. देख लो कोई एटीन ऐसा अपना आंसर है, देखो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा अपना, हाँ यही हो जाएगा अपना ऑप्शन।